अगली खबर आ रही है ग्वालियर से, जहां देह व्यापार के मामले में High Court ने एक अहम टिप्पणी दी है। High Court का साफ कहना है कि ग्राहक की सहभागिता के बिना वेश्यावृत्ति संभव नहीं है। यह टिप्पणी एक महीने पहले शहर के पड़ाव इलाका स्थित होटल मयूर में पकड़े गए सेक्स रैकेट के संबंध में दी गई है। सेक्स रैकेट में लड़कियों के साथ पकड़े गए एक युवक की जमानत याचिका पर यह सुनवाई हुई थी। वेश्यावृत्ति में सहभागिता का हवाला देते हुए कोर्ट ने याचिकाकर्ता की जमानत याचिका को खारिज कर दिया। कोर्ट का कहना है कि होटल में मिली लड़कियां अपनी मर्जी से वेश्यावृत्ति नहीं करने आई होंगी, उन्हें मजबूर किया गया होगा। अभी यह मामला जांच में है। ग्वालियर में देह व्यापार के आरोप में पड़ाव स्थित होटल मयूर में पकड़े गए नीलेश राठौर को High Court ने राहत देने से इनकार कर दिया है। 18 अक्टूबर 2022 से जेल में बंद नीलेश ने पहली बार High Court में जमानत याचिका दायर की, जिस पर सुनवाई हुई। याचिका को खारिज करते हुए High Court ने कहा, ग्राहक की सहभागिता के बिना वेश्यावृत्ति नहीं हो सकती। दरअसल पड़ाव स्थित होटल में कार्यवाही करते हुए पुलिस ने याचिकाकर्ता सहित कई लोगों को 18 अक्टूबर को गिरफ्तार किया था। याचिकाकर्ता की ओर से बताया गया है कि उसने होटल में कमरा बुक किया था। पुलिस का आरोप है कि वह कमरा नंबर 202 में लड़की के साथ आपत्तिजनक स्थिति में मिला था। हालांकि ये आरोप अभी सिद्ध होना बाकी है। वहीं पुलिस की ओर से बताया गया कि आरोपी के साथ लड़की आपत्तिजनक स्थिति में मिली थी, जिसे महिला आरक्षकों की मदद से कपड़े पहनने की अनुमति प्रदान की गई थी। होटल रिकॉर्ड से भी स्पष्ट नहीं हो रहा है कि याचिकाकर्ता ने चेक इन किया था। सभी तथ्यों पर गौर करने के बाद कोर्ट ने जमानत याचिका खारिज कर दी। शहर के पड़ाव थाना से कुछ 100 मीटर की दूरी पर स्थित होटल मयूर में कुछ दिन से युवतियों का आना जाना हो रहा है। यह सूचना पुलिस को 18 अक्टूबर 2022 को मिली थी। आशंका है कि यहां देह व्यापार के लिए यहां लड़कियों को बुलाया जाता है। यह दिल्ली की कॉल गर्ल है। सीएसपी विजय भदौरिया के नेतृत्व में पड़ाव पुलिस ने होटल के आसपास निगरानी बढ़ाई, फिर होटल मयूर पर छापामार कार्यवाही की। यहां एक रूम में 6 लड़कियां मिली थी, जिनकी उम्र 21 से 26 साल के बीच की थी। पुलिस ने लड़कियों को निगरानी में लेने के साथ ही होटल संचालक अशोक खंडेलवाल, उनके बेटे सौरभ खंडेलवाल व मैनेजर को भी पूछताछ के लिए थाने बुलाया था। साथ ही होटल में एक नीलेश राठौर नाम का युवक एक युवती के साथ आपत्तिजनक हालत में पकड़ा गया था। होटल का रजिस्टर जब पुलिस ने देखा तो उसमें कई संदिग्ध एंट्री मिली हैं, जिसमें पहले नाम लिखे गए और बाद में उन्हें काटा गया है। इनके आधार कार्ड या अन्य कोई फोटो आईडी नहीं मांगी गई थी, जिससे इस मामले की संदिग्धता बढ़ गई। इस मामले में याचिकाकर्ता के खिलाफ कोर्ट की तरफ से पैरवी करने वाली एडवोकेट कल्पना परमार का कहना है कि कोर्ट ने साफ शब्दों में कहा था कि ग्राहक की सहभागिता के बिना कोई वेश्यावृत्ति हो ही नहीं सकती। लड़कियों को मजबूर किया गया होगा या कुछ पारिवारिक मजबूरी रही होगी।
कोर्ट का मानना है कि ग्राहक की अगर सहभागिता नहीं होगी तो इसके बिना वेश्यावृत्ति का कोई आधार नहीं है।
ग्वालियर में देह व्यापार के आरोपी में जो पड़ाव स्तर पर होटल में जो हुआ है, उसमें सभी लोगों की जो बेल लगाई गई थी वो High Court ने ये कहते हुए रिजेक्ट कर दी कि इस तरह से अगर वेश्यावृत्ति वाली लड़कियां होती है तो वह एक कमरे के अंदर सारी की सारी लड़कियां पैक क्यों करी गई थी। फिर एक लड़की को उसको बाहर निकाला गया और ये लड़कियां अपनी मर्जी से कैसे आई इसका कोई रिकॉर्ड नहीं है।
इतने सुंदर सुंदर गहने हैं लाए, दुल्हन के रूप में चार चांद लगाए। समदड़िया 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 समदड़िया।
प्यार के रिश्ते को और गहरा बनाए, समदड़िया आभूषण का जादू है छाए। समदड़िया आभूषण, समदड़िया आभूषण।